दोस्तों आज के टाइम में अगर हमें किसी को पैसा ट्रांसफ़र करना है तो सबसे आसान और इजी तरीका है पैसा भेजने का, वो है यूपीआई। बहुत ही आसानी से हम जो है UPI Application से जो है पैसे ट्रांसफ़र कर पाते हैं। लेकिन गाइस प्रॉब्लम हमें तब आती है, मान के चलिए कि आप जो है गूगल पे एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हैं और जिनको आप पैसा भेज रहे हैं वो PhonePe एप्लीकेशन या paytm application use कर रहे हैं, उनका अभी तक गूगल पे पर अकाउंट ही नहीं है, तो उसमें आपको प्रॉब्लम आएगी पैसा भेजने में। तो यहाँ पर मैं आपको सॉल्यूशन बताऊंगा कि अगर आप जो है गूगल पे यूज़ कर रहे हैं, paytm या PhonePe या फिर भीम एप्लीकेशन, बहुत सारी अलग-अलग जो है एप्लीकेशन है, लेकिन गाइस अगर आप जो है किसी को पैसा भेजते हैं और दूसरा पर्सन जो है सेम एप्लीकेशन को यूज़ नहीं कर रहा है तो भी आप बहुत ही आसानी से पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। मान के चलिए मैं PhonePe एप्लीकेशन यूज़ करता हूं और मुझे किसी को पैसा भेजना है, वो paytm यूज़ करते हैं, तो मैं डायरेक्टली जो है उनको पैसा भेज सकता हूं, चाहे उनका PhonePe पर अकाउंट हो, चाहे गूगल पे पर अकाउंट हो या ना हो, उससे फ़र्क नहीं पड़ता है। तो आज की वीडियो में मैं आपको तीन बहुत ही कमाल के मेथड बताऊंगा जिसके थ्रू आप किसी भी UPI Application पर डायरेक्टली जो है पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं। और गाइज यहाँ पर ना आपको एक फ़ायदा इससे होगा कि आपको जो मल्टीपल एप्लीकेशन आप यूज़ करते हैं ना, यानी कि आपको बहुत सारे एप्लीकेशन यूज़ करने का झंझट नहीं चाहिए, आप एक ही एप्लीकेशन से काम चला सकते हैं और आप किसी को भी पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। कैसे करना है जानते हैं, लेकिन गाइस उससे पहले यार वीडियो को अगर आपने अब तक लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर कर दो, क्योंकि आप बाद में भूल जाते हो। तो चलिए गाइस सीखते हैं। तो यार दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे पहले तरीके की, वो है क्यूआर कोड को शेयर करके पैसा सेंड करना या रिसीव करना। तो सिंपली आपको करना यह है कि जिनको भी आप पैसा ट्रांसफ़र कर रहे हैं ना, आपको उनको बोलना है कि जो भी एप्लीकेशन आप यूज़ कर रहे हैं उससे फ़र्क नहीं पड़ता, बस आपको उस एप्लीकेशन का क्यूआर कोड सेंड कर दें। अब गाइज या फिर हो सकता है कि आपको किसी से पैसा लेना है तो आपको अपना क्यूआर कोड एप्लीकेशन का उनको शेयर करना होगा, उनको सेंड करना होगा, वो डायरेक्टली उसको स्कैन करके आपको या आप उनको पेमेंट कर पाएंगे। अब बात करते हैं वन बाय वन कि कैसे आपको जो है क्यूआर कोड अपना पता करना है। सबसे पहले बात करते हैं कि जो गूगल पे एप्लीकेशन है उसका क्यूआर कोड आपको कैसे पता करना है। अगर आपको अब तक नहीं पता कि गूगल पे पर कैसे पहली बार अकाउंट बनाया जाता है, इस पर हमने कंप्लीट वीडियो बनाया है, अगर आपको देखना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, आप बाद में उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पर आपको गूगल पे एप्लीकेशन को ओपन करना होगा और सबसे ऊपर आपको राइट साइड में आपको आपके प्रोफाइल का आइकन नजर आएगा, आपको उसके ऊपर क्लिक करना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको आपका प्रोफाइल का नीचे आपको क्यूआर कोड नजर आएगा, आपको सिंपली इस क्यूआर कोड के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको फुल स्क्रीन में आपका गूगल पे का क्यूआर कोड नजर आएगा। तो सिंपली आपको इसका एक स्क्रीनशॉट लेना है और अपने फ्रेंड्स को, जिनको भी आप सेंड करना चाहते हैं, शेयर करना चाहते हैं, पैसा मंगवाना चाहते हैं, भेजना चाहते हैं, उनको आप सेंड कर देंगे और उसके बाद वो इजीली आपको पेमेंट इस पर कर सकते हैं। पेमेंट कैसे करना है वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। तो चलिए अब बात करते हैं कि कैसे आपको फ़ोनपे का क्यूआर कोड को शेयर करना है। तो सबसे पहले आपको जो है फ़ोनपे एप्लीकेशन को ओपन करना होगा। और दोस्तों अगर आपने फ़ोनपे एप्लीकेशन पर अब तक अकाउंट नहीं बनाया है तो कैसे आपको पहली बार अकाउंट बनाना है, उसके अलावा फ़ोनपे एप्लीकेशन का कैसे आपको यूज़ करना है, उस पर भी मैंने कंप्लीट एक वीडियो बनाया है। आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप बाद में उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। तो जैसे आप फ़ोनपे एप्लीकेशन को ओपन करेंगे ना, तो लेफ्ट साइड में आपका ऊपर टॉप पे प्रोफाइल का आइकन नजर आएगा, आपको सिंपली वहां पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आप देख पाएंगे नीचे आपको यहाँ पर क्यूआर कोड का एक ऑप्शन नजर आएगा, आपको सिंपली क्यूआर कोड के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपका फ़ोन पे का क्यूआर कोड आपको नजर आएगा। आप चाहे तो इसको डायरेक्टली डाउनलोड भी कर सकते हैं, चाहे तो आप यहाँ से इसको डायरेक्ट किसी को भी शेयर कर सकते हैं और यहाँ पर आप पेमेंट इजीली क्यूआर कोड पर मंगा पाएंगे। चलिए अब बात करते हैं कि आपको paytm का क्यूआर कोड कैसे पता करना है। तो सबसे पहले आपको paytm एप्लीकेशन को ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको लेफ्ट साइड में आपका प्रोफाइल का आइकन नजर आएगा, आपको उसके ऊपर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपका paytm का जो क्यूआर कोड है आपको यहाँ पर नजर आएगा। आप चाहे तो डायरेक्टली यहाँ से किसी भी फ्रेंड को आप जो है क्यूआर कोड को शेयर कर सकते हैं और पैसा मंगवा पाएंगे। इसके अलावा दोस्तों और भी बहुत सारे एप्लीकेशन आपको नजर आएगी, वहां पर आपको प्रोफाइल पर जाना है और कहीं ना कहीं आपको सेम एप्लीकेशन में क्यूआर कोड नजर आएगा, तो आपको किसी को भी क्यूआर कोड इसी तरीके से सेंड करना है और आप इजीली पैसा मंगवा पाएंगे। चलिए अब जानते हैं कि कैसे आपको क्यूआर कोड पर पैसा मंगवाना है। अब मान के चलिए मैंने एक क्यूआर कोड यहाँ पर मंगवाया है व्हाट्सएप पर, तो मैं डायरेक्टली इसको पहले डाउनलोड कर लूँगा और ये क्यूआर कोड मेरे फ़ोन में सेव हो जाएगा। अब मैं मान के चलिए google pay से इस पर पेमेंट करना चाहता हूँ, तो सिंपली मैं क्या करूँगा, गूगल पे एप्लीकेशन को ओपन करूँगा और यहाँ पर मैं स्कैन एनी क्यूआर कोड पे क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका स्कैनर ओपन हो जाएगा और यहाँ पर नीचे आप देख पाएंगे अपलोड फ्रॉम गैलरी का एक ऑप्शन नजर आएगा, आपको सिंपली क्लिक करना है और यहाँ पर जो भी आपने क्यूआर कोड को डाउनलोड किया था उसको आप सेलेक्ट करेंगे और ऑटोमेटिकली यहाँ पर जो है स्कैन हो जाएगा और जितना भी अमाउंट आपको ट्रांसफ़र करना है आप यहाँ पर अमाउंट एंटर करेंगे। जैसे मैं सौ रुपये यहाँ पर लिख लेता हूँ और यहाँ पर आपको सेंड करना है, यूपीआई पिन अपना एंटर करना है और आपका इजीली क्यूआर कोड पे पैसा ट्रांसफर हो जाएगा। अब यार दोस्तों पहले तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि क्या आपको ये तरीका मालूम था। अगर मालूम था तो आपको कमेंट करना है और मैं आपका कमेंट का आपको रिप्लाई ज़रूर करूंगा। चलिए अब जानते हैं दूसरा तरीका क्या है।
दोस्तों आपको करना यह है कि आपको जो भी एप्लीकेशन आप यूज़ कर रहे हैं ना, आपको यूपीआई आईडी शेयर करना है, ठीक है। तो यहाँ पर यूपीआई आईडी से शेयर करने से होगा ये कि डायरेक्टली जो भी पर्सन आपको पैसा भेजेगा या फिर आप किसी को पैसा भेजेंगे तो आपको उनका यूपीआई आईडी लेना है और आप डायरेक्टली उस यूपीआई आईडी पर पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं, चाहे सेम एप्लीकेशन यूज़ ना करें दोनों लोग। मान के चलिए कि आप गूगल पे यूज़ कर रहे हैं और आप paytm यूज़र को किसी paytm पर पैसा भेज रहे हैं तो आपको सिंपली उनका यूपीआई आईडी लेना है और आपका जो पैसा है ना वो जो आप भेजोगे वो उनको paytm में मिल जाएगा, ठीक है। तो अब देखो आपको कैसे यूपीआई आईडी शेयर करना है। सबसे पहले बात करते हैं कि आपको गूगल पे पर कैसे आपका यूपीआई आईडी नजर आएगा। सबसे पहले आपको गूगल पे एप्लीकेशन को ओपन करना है और यहाँ पर आपको होम स्क्रीन पर आपको नजर आएगा आपका यूपीआई आईडी। तो आप इसको यहाँ से कॉपी कर लेंगे और किसी को भी आप शेयर कर सकते हैं। चाहे तो आप जो है UPI ID Google Pay profile icon पे आप ऊपर टॉप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आपका यूपीआई आईडी आपको नजर आएगा। आप इस यूपीआई आईडी को किसी को भी शेयर करेंगे और इजीली पैसा ट्रांसफर कर पाएंगे। पैसे कैसे ट्रांसफर करना है यूपीआई आईडी पर वो भी मैं आपको भी बताऊंगा। अब बात करते हैं कि कैसे आपको PhonePe एप्लीकेशन पर अपना यूपीआई आईडी देखना है। उसके लिए आपको PhonePe एप्लीकेशन ओपन करना है। लेफ्ट साइड में टॉप पे आपको आपका प्रोफाइल आइकन नजर आएगा, क्लिक करेंगे। क्यूआर कोड नजर आएगा यहाँ पर ऑप्शंस, तो आप उसको क्लिक करेंगे। उसके बाद आपका क्यूआर कोड आपको नजर आएगा। उसके नीचे आप देख पाएंगे यहाँ पर आपका यूपीआई आईडी जो भी PhonePe का है वो आपको नजर आएगा। इस यूपीआई आईडी को आप किसी को भी शेयर करेंगे वो इजीली आपके यूपीआई आईडी पर पैसा भेज पाएगा और वो पैसा डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट में जमा हो जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं paytm एप्लीकेशन पर कैसे आपको यूपीआई आईडी अपना चेक करना है। paytm ऐप को ओपन करेंगे, सबसे ऊपर लेफ्ट साइड में आपको नजर आएगा प्रोफाइल का आइकन पे क्लिक करेंगे और नीचे आप देख पाएंगे यहाँ पर आपको आपका यूपीआई आईडी नजर आएगा। आप इस यूपीआई आईडी को किसी को भी शेयर कर पाएंगे। हालांकि दोस्तों आप अलग अलग एप्लीकेशन पर इजीली अपना यूपीआई आईडी प्रोफाइल पर क्लिक करके पता कर सकते हैं और जो भी आप एप्लीकेशन यूज कर रहे हैं उसका यूपीआई आईडी आप शेयर करेंगे तो डायरेक्टली आपका पेमेंट इजीली आपको मिल जाएगा। चलिए दोस्तों हम बात करते हैं कि कैसे आपको यूपीआई आईडी पर पेमेंट ट्रांसफर करना है। अब दोस्तों मान के चले कि आपको जो है किसी को PhonePe एप्लीकेशन पर गूगल पे पर पैसा भेजना है PhonePe ऐप से, तो सिंपली आपको PhonePe एप्लीकेशन को ओपन करना होगा। उसके बाद सबसे टॉप पर आपको ऊपर नजर आएगा to bank slash UPI ID, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है यूपीआई आईडी। जैसे आप सेलेक्ट करेंगे यहाँ पर आपको जिनको भी पैसा ट्रांसफर करना है यूपीआई आईडी पर, आपको यहाँ पर ऐड करना होगा यूपीआई आईडी, तो आप ऐड पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर यूपीआई आईडी को एंटर कर लेंगे जिनको भी आपको पैसा भेजना है और यहाँ पर आपको वेरीफाई का आइकन नजर आएगा, सिंपली आपको वेरीफाई पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर उनका नाम आ जाएगा जिनको भी आप पैसा ट्रांसफर कर रहे हैं। उसके बाद आप नीचे से यहाँ पर सेव पर क्लिक करेंगे। अब आप जितना पैसा भेजना चाहते हैं आप यहाँ पर अमाउंट एंटर कर लेंगे। मान के चलिए हमें पचास रुपए ट्रांसफर करना है, हमने पचास एंटर कर लिया है, पे पर क्लिक करेंगे। जो भी आपका यूपीआई पिन है उसको एंटर करेंगे और डायरेक्टली आपका पैसा जो है यूपीआई आईडी पर ट्रांसफर हो जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं तीसरा तरीका जो कि सबका सॉल्यूशन है। अब दोस्तों आप एक काम भी कर सकते हैं कि अपना मोबाइल नंबर को आप जो है अपना डिफ़ॉल्ट यूपीआई आईडी बना सकते हैं और आप कोई सा भी एप्लीकेशन यूज़ करते हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता। और हो सकता है आप एक ही यूपीआई एप्लीकेशन यूज़ करते हो लेकिन अगला पर्सन जो आपको पैसा भेज रहा है वो मल्टीपल एक से ज़्यादा यूपीआई एप्लीकेशन से पैसा ट्रांसफ़र करता हो, तो आप इजीली अपने नंबर को अपना यूपीआई आईडी बना सकते हैं और कोई से भी एप्लीकेशन से आप पैसा मंगवा पाएंगे। अब उसके लिए आपको करना यह है कि आपको सिंपली मान के चले एग्जांपल मैं आपको गूगल पे का बता रहा हूं, आप फ़ोन पे पेटीएम से भी इसको कर सकते हैं। गूगल पे को आप ओपन करेंगे, सबसे ऊपर आपको प्रोफाइल का आइकन नजर आएगा, क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको नजर आएगा बैंक अकाउंट, तो उसके ऊपर आपको क्लिक करना है और जो भी आपका लिंक बैंक अकाउंट है आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर ऑप्शन दिखेगा आपको मैनेज यूपीआई नंबर्स, तो आपको सिंपली मैनेज यूपीआई नंबर्स के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका मोबाइल नंबर जो है वो आपको नीचे नजर आएगा, यहाँ पर लिखा हुआ है set your phone number as UPI number on Google Pay, तो आपको सिंपली यहाँ पर जो है प्लस का आइकन नजर आएगा सामने, तो आपको क्लिक करना है प्लस पर। अब दोस्तों होगा ये कि यहाँ पर जो है आपका जो रिक्वेस्ट है ना वो बैंक के पास जाएगा, उसको जो है आपको यहाँ पर कंटिन्यू करना होगा पहले, और उसके बाद बैंक आपका जो है उस नंबर को अप्रूव करेगा और आपका जो मोबाइल नंबर है वो डायरेक्टली आपका जो है डिफ़ॉल्ट यूपीआई नंबर बन जाएगा और इजीली आप यहाँ पर जो है पैसा मंगवा पाएंगे। तो दोस्तों इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से अलग-अलग एप्लीकेशन से भी पैसा मंगवा पाएंगे। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर आप ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको ऐसे इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल वीडियो हमारी तरफ से देखने को मिलते रहें।